हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं himachalpradesh JOA IT 939 की Expected Cut off के बारे में। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमने कट ऑफ बनाई है, ये जो भी आपके फैक्ट निकल के सामने आ रहे हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि यहाँ पे मैंने लिखा है जिन कैंडिडेट्स के 55 नंबर है उनके लिए यहाँ पे क्या मैसेज रहेगा। तो ये जो 55, ए, 50 से लेकर 55 नंबर वाली कैटेगरी है दोस्तों, इनका भी अलग से रोना होता है। अभी आप खुद सोचिए, 100 नंबर का हमारा पेपर था, ठीक है। ऐसे कैंडिडेट्स जिनके 50 तक जो मार्क्स है वो नहीं आए, उनको तो पहले से ही क्लियर होगा कि हमारा जो नंबर है वो नहीं पड़ेगा, वो तो हो गए साइड में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, जो 60 प्लस नंबर वाले कैंडिडेट है उनको ये कन्फर्म हो गया कि जो हमारी टाइपिंग है उसके लिए हमें कॉल आएगी, ठीक है, वो भी एक साइड हो गए। लेकिन दोस्तों ये देखिए, ये जो हमारे 55 टू लेकर 60, जब हम ये कह लें कि 50 से लेकर 60 नंबर वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनके मन में डाउट ही रहेगा। जब तक आपकी ये जो टाइपिंग की लिस्ट है वो नहीं आई तब तक ये जो कैंडिडेट्स हैं वो परेशान ही होते रहेंगे। क्योंकि कोई यूट्यूबर ये बोलेगा कि ये जो आपकी कट ऑफ है वो 70 प्लस जाएगी, तो कई ये भी बोलेंगे कि 50 को भी छू सकती है। तो देखिए दोस्तों, ये जो आपके तमाम क्वेश्चन है इस वीडियो में आपको इनका आंसर मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों हम बात करने वाले हैं ऐसे फैक्ट्स के बारे में जो कि असलियत में देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि ये कोई अंधेरे में तीर मारने वाली बात है। तो ये जो कट ऑफ है दोस्तों, हमने उन्हीं फैक्ट्स के ऊपर बनाई है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला फैक्ट क्या है यहाँ पे, पेपर का जो लेवल है, ठीक है। अभी यहाँ पे आपने एक चीज़ सुनी होगी, एक कॉमन सा वर्ड सुना होगा, मॉडरेट, ठीक है। आपके माइंड में ख्याल आ रहा होगा मॉडरेट पता नहीं कितना अगर इजी होता है। तो देखिए दोस्तों, मॉडरेट वही कैंडिडेट बोलता है जिनको कुछ एक क्वेश्चंस का श्योर ना हो, ठीक है, जिनको ये श्योर ना हो कि हमने कुछ क्वेश्चंस करे हैं और उनका जो आंसर है वो सही होगा। उन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे जो लेवल है वो मॉडरेट रहता है। अगर हम मॉडरेट को आंकड़ों में परिवर्तित करें दोस्तों तो हम क्या कह सकते हैं, ठीक है। जैसे ये जो हमारा एग्जाम था 100 नंबर का था, ठीक है, जिस कैंडिडेट के यहाँ पे 60 नंबर आगे हैं उसके लिए ये जो लेवल है वो मॉडरेट रहेगा, ठीक है। अगर हम दोस्तों इजी की बात करें तो इजी वाले में जो ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनके 70 प्लस नंबर जा रहे हैं, वो कैंडिडेट दिल खोल के कह सकते हैं कि हमारे लिए जो एग्ज़ाम था वो ईजी है। लेकिन यहाँ पे मॉडरेट कहा जा रहा है तो आप एवरेज मान के चलिए कि ये जो मॉडरेट की एवरेज कितनी रहती है, 60, ठीक है दोस्तों। तो आपके सामने ये चीज़ भी क्लियर है कि हम मॉडरेट किसे कह सकते हैं। आपने ये जो वर्ड है उसको सुन के घबराना नहीं है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देखेंगे कि ये जो हमारी अलग-अलग कैटेगरीज है उनमें कितनी कितनी हमारी वैकेंसी दी गई है। अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे जनरल की तो 114 है, ई डब्ल्यू एस की बात करें दोस्तों 35 है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें डब्ल्यू एफ एफ की तो यहाँ पे 5 है।
एससी की 54 है। मैं इनको रिपीट नहीं करना चाहूँगा क्योंकि आपने कई सारी जो वीडियोज़ हैं उनमें देख लिया होगा। तो आप यहाँ से अगर आपको नहीं पता है आप यहाँ से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम एक और इम्पोर्टेंट चीज़ डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमें ये भी पता लग गया कि ये जो एग्ज़ाम है उसका जो लेवल है वो मॉडरेट था, ठीक है। मॉडरेट की हमें डेफिनेशन भी पता लग गई, हमने आंकड़ों में भी परिवर्तित कर लिया कि मॉडरेट को हम कितने नंबर दे सकते हैं। अभी देखिए दोस्तों, हम उन प्रॉब्लम्स की बात करेंगे जो कि पेपर करते टाइम कैंडिडेट्स को फेस करने को मिली होंगी। तो देखिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात क्या थी टाइम की, ठीक है। कैंडिडेट्स ऐसे थे जो कि 85 नंबर के अकॉर्डिंग ही आए थे, उनको पता भी था कि ये 100 नंबर का एग्ज़ाम आएगा, लेकिन देखिए दोस्तों जो अगर कैंडिडेट्स ने बहुत ही ज़्यादा कोशिश भी करी होगी तभी उनका जो टाइम है वो बहुत ही मुश्किल से मैनेज हुआ होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देखिए सेकंड चीज़ है, ठीक है, इसमें कई ज़्यादा जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पे एबसेंट रहे थे। अगर हम बात करें सवा एक लाख यहाँ पे जो एडमिट कार्ड्स है वो आए थे, ठीक है। तो उसमें से देखिए दोस्तों लगभग दस परसेंट जो कैंडिडेट्स हैं वो तो एबसेंट ही रहे होंगे। उसका रीज़न क्या था दोस्तों, जो सेंटर्स हैं उनको भी दूर किया गया था, तो कई कैंडिडेट्स ने ये भी सोच लिया था कि ये जो भर्ती है जी की ये तो कोर्ट में ही लटकेगी, तो हमने एग्ज़ाम भी इसका क्या देना है। तो देखिए दोस्तों ये जो तमाम चीज़ें हैं ये रियलिटी की है, ठीक है दोस्तों। हर एक जो आम आदमी है वो इन चीज़ों को समझता है। उसके अलावा दोस्तों अगर हम एक और चीज़ की बात करें तो यहाँ पे एक एक और प्रॉब्लम देखने को मिली है कि जो कैंडिडेट्स हैं वो जो तैयारी है वो हाई लेवल की करके गए थे, ठीक है, ज़्यादा ही हाई लेवल की जो तैयारी है वो करके गए थे, लेकिन यहाँ पे जो एग्ज़ाम है वो किस तरह का आया था, तो मैंने अपनी पहले वाली वीडियो में भी आपको क्लियर करा था कि ये जो एग्ज़ाम है वो प्रैक्टिकली बेस्ड आया था। मान लो एक ऐसा इंसान है, ठीक है, जो कि आईटी के वर्क से जुड़ा हुआ है, वो डेली कंप्यूटर के ऊपर काम करता है, वो एम एक्स एक्सेल भी चलाता है, वर्ड भी चलाता है, ठीक है। तो उन कैंडिडेट्स के लिए जो क्वेश्चन है वो काफ़ी ईजी रहेंगे। बाकी जिन कैंडिडेट्स ने यहाँ पे जो तैयारी है वो बुक से की होगी, उनके भी दोस्तों यहाँ पे वो भी कहाँ तक सीमित रहेंगे, 55 तक। ये जो बात है दोस्तों मैं आपको सोच समझ के कह रहा हूँ। जहाँ तक कि दोस्तों मैं आपको अगर एक आंकड़ा दूँ, ठीक है, अगर हम बात करें जो सिक्सटी परसेंट कैंडिडेट्स है दोस्तों यहाँ पे सवा लाख में से, ठीक है, उनके यहाँ पे जो नंबर है वो कितने बनेंगे, 55 तक, ठीक है। ये इस चीज़ की मैं आपको गारंटी देता हूँ कि ये जो हमारे 60 परसेंट तक कैंडिडेट है उनके जो नंबर है कितने बनेंगे, 55 तक, ठीक है दोस्तों। अभी हम दोस्तों आते हैं हमारे मेन टॉपिक पे कि ये जो आपकी कट ऑफ है वो कितनी रह सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने टाइपिंग के लिए कट ऑफ बनाई है। अगर हम बात करें जनरल की, ठीक है, तो यहाँ पे जनरल की कितनी कट ऑफ रहेगी, 60, ठीक है। अगर आपके 60 नंबर है और आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो दोस्तों, तो आप टाइपिंग की तैयारी अभी से करना शुरू कर दीजिए। उसके अलावा ई डब्ल्यू एस की दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो आपकी कट ऑफ है वो 58 रह सकती है। एससी की दोस्तों अगर हम बात करें तो अगर आपके 55 नंबर हैं तो आपको जो टाइपिंग के लिए कॉल है वो आ जाएगी, ठीक है। अगर दोस्तों हम ओबीसी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपके ओबीसी में 57 नंबर बन रहे हैं तो आपको 100% जो टाइपिंग के लिए कॉल है वो आ जाएगी।
इसके अलावा देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें एसटी की, तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि एसटी की जो कट ऑफ है वो 50 तक पहुँच जाएगी, ये भी दोस्तों मानने वाली बात है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपके 56 एसटी कैटेगरी में बन रहे हैं तो आपका दोस्तों जो टाइपिंग में नंबर है वो 100% पड़ जाएगा। अभी दोस्तों आप एक और बात सोच रहे होंगे कि जो मैक्सिमम कैंडिडेट्स है वो तो अपने नंबर बहुत ही ज़्यादा बता रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, जब हमारा पुलिस का एग्ज़ाम हुआ था तब भी हमने एक सर्वे कंडक्ट करा था, ठीक है। तो उसमें हमें क्या चीज़ देखने को मिली थी, लगभग 90% ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनका ये मत था कि जो हमारे नंबर है वो 65 टू 72 के बीच बीच बन रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप खुद ही सोचिए, ठीक है, एक हमने सर्वे करा है उसमें हमें ये रिजल्ट मिल रहा है कि 65 टू 72 तक जो जो हमारे कैंडिडेट हैं वो 90% है। तो उसमें जो सर्वे पढ़ रहे हैं उन कैंडिडेट्स के ऊपर क्या बीती होगी। लेकिन दोस्तों जब हमने रिजल्ट देखा तो हमें अलग ही चीज़ देखने को मिली। वहाँ पर दोस्तों क्या हुआ था, 45 से लेकर 50 तक मैक्सिमम कैंडिडेट्स के जो नंबर है हमें देखने को मिले थे, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करें इनकी सब कैटेगरी के बारे में, जैसे ये है S C B P L, O B C B P L, S T B P L, ठीक है दोस्तों। तो अगर हम बात करें S C B P L की, तो यहाँ पे आप 53 तक लेके चलिए, ठीक है। O B C B P L की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप 55 लेके चल सकते हो। और दोस्तों अगर हम बात करें एस टी की, तो यहाँ पे आप 54 तक लेके चल सकते हो एस टी बी पी एल, ठीक है दोस्तों। उम्मीद है दोस्तों आपको ये जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, क्योंकि यहाँ पर हमने सिर्फ जनरल सी जो हमारी चीज़ें हैं उनको ही डिस्कस करा है। तो दोस्तों आगे जो भी इसकी फाइनल कट ऑफ बनेगी उसके लिए आप हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो दोस्तों थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।